आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है। इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे। साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ। आज गुरु परब का पवित्र दीन है। अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए एक नई शुरुवात करते हैं। हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं, लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है। किसानों की आर्थिक स्थिती सुधरे, उनकी सामाजिक स्थिती मजबूत हो, इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है। साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन क्रशी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को, खास कर छोटे किसानों को और ताकत विले, उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के क्रशी विशेशग्य, देश के क्रशी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ, और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने, इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हुँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित में देश के हित में गाउं गरीब के उज्वल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्णा समर्पणभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्णा रुप्षे शुद्ध किसानों के हित की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्थ था क्रिशी अर्थसात्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें क्रिशी कानूनों के महत्वपूर्थ को समझाने का भड़पूर्प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशय माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत 17 में इसी महिने में हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरूआत करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी खेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेत्र को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैट्रन को बैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर बविश्यकों ध्यान में रखते हुए निलने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्य वज्यानिक होंगे कृष्य अर्थसात्री होंगे साथियों हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी। मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा। पीछे ना हटो। जो किया किसानों के लिए किया। जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ। आप सभी के आशिरवात से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी। आज मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।